नोकिया के फोनों का जादू कई देशों में चलता है और बात करें भारत की तो भारत में तो इसके दीवाने कुछ जाद़ई हैं क्योंकि नौकिया के फोनों की बात ही कुछ और होती है ताज़ अपडेट के मुताबिक Finland की कमपनी HMD Global नए स्मार्टफोन्स लाँच करने की तैयारी में है और 5 दिसंबर को दुबई में कमपनी ने स्मार्टफोन्स लाँच करेगी तो भही कमपनी के चीफ के माने तो उन्होंने ट्विटर पर expect more hashtag के साथ ये जानकरी शेर की है मीडिया इन्वाइट्स भी भेजे हैं जिसमें कमपनी ने टीजर भी पोस्ट किया है और टीजर से लग रहा है कि Nokia 8.1 ही होगा आपको बता दें कि टीजर से Nokia की तीन ने स्मार्टफोन्स आने की उम्मीद लग रही है Global variant Nokia X7 को Nokia 8.1 के तौर पर लाँच कर जा सकता है आपको बता दें कि इस स्मार्टफोन को चीन में लाँच कर दिया गया है तीन डिवाइस हो सकते हैं जिन में से एक Nokia 8.1 ही हो सकता है हाली में Nokia का एंट्री लेवल स्मार्टफोन Nokia 2.1 को FCC सर्टिफिकेशन मिली है इसलिए मुम्किन है कि इस इवेंट में Nokia 2.1 भी लाँच होगा भारत में साल कोई स्मार्टफोन लाँच होगा या नहीं फिलाल यह भी साफ नहीं है नेक्स्ट रेंटेक के लिए राशित अली की रिपोर्ट